अगर इस प्लेस में आप आ रहे हैं विजिट करने के लिए, आपका एक दिन बहुत हो जाता है। इस स्पेशली जो टेंपल है थ्री साइडेड ये बीच से कवर है। हेलो नमस्ते and welcome back to channel. कैसे हैं आप लोग? स्वागत करता हूं आप सभी का फिर से एक नए व्लॉग में। हम लोग आए हैं murdeshwara टेंपल, काफ़ी रिलीजियस एंड हिस्टोरिकल प्लेस है। इस स्टैचू के बात करूँ तो 123 फीट इसका हाइट है एंड मीटर में बात करूँ तो 37 मीटर इसका हाइट है। तो काफ़ी हिस्टोरिकल प्लेस है, आप यहाँ पर आइए, विजिट कीजिए। और ये जो प्लेस है, मैं आपको ऊपर का टॉप टेबल टॉप व्यू दिखाऊंगा। इधर जो टेंपल है उसके ऊपर 18 फ्लोर तक हम लोग जा सकते हैं बाय पेइंग टेन रुपीज़। ओके, वहाँ से ये एक्चुअली में जो टेंपल है थ्री साइडेड ये बीच से कवर है, तो काफ़ी अच्छा प्लेस है। आप इधर मस्त कभी भी आइए, एक दिन का विजिट ज़रूर कीजिए।
बात त्रेता युग की है, जब ravan ने देखा उसकी माँ कैकेयी प्रतिदिन लंका के समुद्र किनारे शिव जी की तपस्या करती थी। उसने पूछा, माँ माँ तुम ऐसा क्यों करती हो? माँ ने कहा, मरने के बाद उसे कैलाश में स्थान मिलेगा। ravan ने कहा, तू चिंता मत कर माँ, मैं स्वयं शिव जी की तपस्या करके कैलाश तेरे सामने लाता हूँ। उसके बाद ravan कैलाश की ओर निकल पड़ता है। शिव शंकर की घोर तपस्या आरंभ कर देता है।
यह देख नारद मुनि बेहद चिंतित हो उठे। वे तुरंत श्री विष्णु के पास जा पहुँचे। कहा, हे मुनिवर, आप अपने माया से उस दुष्ट ravan को भ्रमित करें, जिससे ravan जो मांगने गया है उसका स्मरण नहीं रहे। बहुत तपस्या करने के बाद जब शिव जी प्रकट नहीं होते तो ravan गुस्से से अपने दोनों भुजाओं से कैलाश उठा लेता है और हिलाने लगता है। पार्वती जी शिव से पूछती है, कैलाश को क्या हुआ है? पूरा पाताल लोक हिल रहा है। शिव जी कहते हैं, मेरा भक्त मेरा तपस्या कर रहा है, इसी कारण सब कुछ हो रहा है। शिव जी ने सोचा, इस ravan का तो अहंकार तोड़ना ही पड़ेगा। फिर एक माया जाल खेला शिव जी ने। शंकर जी पार्वती के साथ ravan के सामने प्रकट हो जाते हैं। फिर श्री विष्णु की माया चलती है। ravan कैलाश को भूल पार्वती पर मोहित हो जाता है और शिव से पार्वती को मांग लेता है। शिव जी कहते हैं, आप आगे आगे जाइए, पार्वती आपके पीछे पीछे आएगी। जब तक आप लंका नहीं पहुंच जाते पीछे मुड़कर मत देखिएगा। अगर आप पीछे मुड़ के देखें तो पार्वती वही स्थापित हो जाएगी। और उसी संकट का निवारण करने के लिए पार्वती अपने भाई श्री हरि को याद करती है। इसी के बाद श्री हरि उस संकट का निवारण करने के लिए नारद को ravan की ओर भेज देते हैं।
नारद ravan को भ्रमित करने के लिए पूछते हैं, ravan जी ravan जी, तुम किस बदसूरत भयंकर स्त्री को ले जा रहे हो? ravan कहते हैं, यह विश्व सुंदरी पार्वती है। नारद जोर जोर से हा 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 हंसने लगते हैं, कहते हैं, जरा पीछे मुड़कर देखिए तो जनाब। उसी क्षण ravan पीछे मुड़कर देखते हैं, तभी माता पार्वती भद्रकाली का रूप धारण किए हुए रहती है। जैसे ही ravan ने उसके ओर देखा, यह भद्रकाली वहाँ पे स्थापित ही है और यह स्थान है Gokarna. तभी नारद ravan को कहता है, असली पार्वती पाताल के मायासुर के घर में जन्म लिया है, जिसका नाम है मंदोदरी। और उसी के बाद ravan चल पड़ता है पाताल की ओर, मायासुर से युद्ध करता है और उसे वह हरा देता है। उसी मंदोदरी से वह शादी भी कर लेता है। शादी करके वो मंदोदरी को लंका में ले आता है। ravan की माता यह सब देखकर कहती है, शादी की वो तो ठीक है, पर जिस काम के लिए गए वो किया कि नहीं? कैलाश को साथ तुमने लाया कि नहीं? तभी ravan की माँ उसे कहती है, तुम्हें देवताओं ने भ्रमित किया है, अगली बार अपना लक्ष्य हासिल करके ही आना, वरना मुझे अपनी शकल मत दिखाना। जा दुष्ट ravan, इधर से चला जा और अपनी लक्ष्य को हासिल करके ही आना। उसके बाद ravan फिर से घोर तपस्या शुरू कर देता है। इस बार और कठिन तपस्या कर लेता है। शिव जी को मालूम था कि वह क्या मांगने वाला है, इसी के लिए वो प्रकट नहीं हो रहे थे। घोर तपस्या करने के बावजूद जब शिव जी प्रकट नहीं होते, फिर ravan एक एक कर अपना सर काटने लगता है और शिव जी के चरणों पर अर्पण करता है। भोलेनाथ से अब रहा नहीं जाता, वे ravan के सामने प्रकट हो जाते हैं। और ravan, मांगो वत्स, तुम क्या मांगते हो? ravan ने कहा, उसे अपने माता के लिए कैलाश पर्वत चाहिए ताकि उसे मरने के बाद कैलाश नसीब हो। तो शिव जी ने कहा, उसके लिए कैलाश ले जाने की कोई आवश्यकता नहीं मेरे भक्त। उनके आत्मा से निकले शिवलिंग, जिसे atmaling कहते हैं, उसे वे निकालते हैं और ravan को दे देते हैं और कहते हैं, यह शिव के समान है, इसके पूजा करने से आप साक्षात भगवान को प्राप्त कर सकते हैं। और साथ ही में शिव जी ने कुछ टर्म्स एंड कंडीशन लगा दिए ravan के लिए कि लंका पहुंचने के पहले इसे नीचे मत रखना। ravan बड़ी खुश होकर atmaling को लेकर चले जाते हैं। देवताएं ये सब सुनकर बेहद चिंतित हो उठते हैं। ravan बेहद ही शक्तिशाली हो जाएगा और उसे हराना नामुमकिन सा रहेगा। तभी नारद मुनि उसी निवारण करने के लिए श्री गणेश जी के पास पहुंचते हैं। गणेश जी मान जाते हैं। फिर ravan Gokarna पहुंचता है। गणेश जी भेष बदल एक बालक के रूप गोपाल बन अपनी लीला शुरू करते हैं। नारायण श्री भगवान और विष्णु अपने सुदर्शन चक्र से सूर्य भगवान को ढक देते हैं। ravan को लगता है कि सूर्यास्त हो गया है, पूजा करने का वक्त हो गया है और उसी वक्त ravan शिव गणेश रूप बालक को देखता है और कहते हैं, मैं समुद्र में संध्या करने जा रहा हूँ, तब तक तुम यह atmaling उसे पकड़ के रखना। गणेश जी को कहते हैं ravan से, अरे रुकिए जनाब रुकिए, मेरे भी कुछ शर्तें सुनते जाइए कि यह शिवलिंग मुझसे ज़्यादा देर उठाया नहीं जाएगा और वे तीन बार ravan को बुलाएंगे। अगर आप नहीं आए तो मैं atmaling वही रख दूंगा। जैसे ही ravan समुद्र में संध्या और पूजा करने शुरू करता है, गणेश जी अपनी लीला शुरू कर देते हैं। ravan जी, ओ ravan जी, ravan जी, तीन बार बुलाने के पश्चात जब ravan जी नहीं आते हैं तो वो atmaling को धरती पर रख देते हैं। ravan के मना करने के पश्चात गणेश जी उसे नीचे रख देते हैं। ऊपर से देवता फूल बरसाने लगते हैं। ravan को समझ में आ जाता है कि ये देवताओं की लीला है। तभी ravan गुस्से में गणेश जी जो बालक रूप में थे उनको पकड़ और उनके सिर पर चोट पहुंचाते हैं। इसलिए श्री गणेश जी की मूर्ति Gokarna में जो है उसके सिर में एक गड्ढा है, अगर आप वहां जाएंगे तो देख सकते हैं। उसी ravan के बल के कारण सिर नीचे की तरफ और हाथ छोटे हैं। ravan फिर गुस्से में atmaling उठाने की कोशिश करता है, फिर उसे उखाड़ने की भी वो कोशिश करता है। उसे उखाड़ते उखाड़ते उस लिंग का आकार एक गाय की कान जैसा हो जाता है, इसलिए इस जगह को Gokarna भी कहा जाता है। ना उठाने के कारण वह लिंग ravan गुस्से से अलग-अलग दिशाओं में फेंक देता है और वह ही अलग-अलग लिंग के पार्ट में स्थापित हो जाता है। पहली यह लिंग गिरी है महाबलेश्वर, जिसे Gokarna भी कहते हैं, यह सबसे मुख्य स्थान है। उसके बाद है साजेश्वर, जहाँ लिंग की सिंगारदान गिरी है। धारेश्वर, जहाँ लिंग का धागा गिरा है। गुणवंतेश्वर, जहाँ लिंग का ढक्कन गिरा है। और अंत में murdeshwara, जहाँ लिंग का पूरा ढका हुआ कपड़ा गिरा हुआ है। और अंत में भगवान शंकर और पार्वती माँ और सारी देवताएं इन्हीं पांचों क्षेत्र में आते हैं और इन्हें पंच क्षेत्र नाम देते हैं। और इसी के साथ ये कहानी समाप्त होती है। Gokarna एक ऐसा क्षेत्र है जहाँ पृथ्वी के शिव जी का वास्तविक और असली atmaling है। पुराण और ग्रंथों के अनुसार मनुष्य को एक बार Gokarna आना ही चाहिए।
तो जाते जाते आप लोगों को ब्लॉग कैसा लगा एक लाइक करके मेरे को मोटिवेट कीजिए, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और बहुत एक इंपॉर्टेंट मैसेज मैं आप सभी को देना चाहता हूँ जो मैं अपने एक्सपीरियंस से सीखा। अगर इस प्लेस में आप आ रहे हैं विजिट करने के लिए, आपका एक दिन बहुत हो जाता है, इस स्पेशली ये murdeshwara के लिए, ठीक है। रिकमेंड करूँगा अगर आपके पास खुद का व्हीकल है, गाड़ी है, फोर व्हीलर या टू व्हीलर, या फ्रेंड के साथ आइए या टू व्हीलर में आइए, पर अपना गाड़ी है, फिर एडजेसेंट में आपका आस पास में बहुत सारा छोटा छोटा एरिया है, उसको आप कवर कर सकते हैं। पर अगर आप ट्रेन से या बस से आ रहे हैं, बस आप एक ही जगह स्टक हो जाएंगे, तो आप लिमिटेड जगह घूम पाएंगे। तो यही रिक्वेस्ट है, आप अपने व्हीकल से आए तो इस आसपास में ये ten kilometre twenty kilometre far far में वो छोटा छोटा बहुत अच्छा अच्छा जगह है, तो आप अच्छे से बहुत एक्सप्लोर कर पाएंगे।